देश हित की बात मातृभूमि न्यूज के साथ।
निःशक्त महेंद्र सिंह को मिली आवासीय पट्टे की सुविधा। जैसलमेर प्रशासन गांवों के संग अभियान जैसलमेर बाशिंदों के लिए राहतदायी सिद्ध हो रहे हैं। उनमें विशेष रूप से पट्टों के मामलों में तो लोगों को शिविर में भरपूर लाभ मिल रहा है एवं आवास का असली मालिकाना हक मिल रहा है। ग्राम पंचायत तेजरावा के निःशक्त महेंद्र सिंह के लिए तो यह शिविर कोई सौगात से कम नहीं रहा एवं उसे असली आवास का हक मिला। जैसलमेर जिले के प्रभारी सचिव एवं शासन सचिव ग्रामीण विकास डॉक्टर के के पाठक ने अधिकारियों को निर्देश दिए कि वे सरकार की जनकल्याणकारी योजनाओं का प्रभावी ढंग से क्रियान्वयन करके आमजन को लाभान्वित करें। उन्होंने अधिकारियों को टीम भावना से कार्य कर धरातल पर जरूरतमंद व्यक्ति को योजना से राहत पहुंचाने पर विशेष जोर दिया। प्रभारी सचिव डॉक्टर पाठक शुक्रवार को जिला कलेक्ट्री सभाकक्ष में आयोजित विभागीय योजनाओं की प्रगति समीक्षा बैठक के दौरान अधिकारियों को यह निर्देश दिए। बाड़मेर शहर के सदर थाना क्षेत्र के नेशनल हाईवे अड़सठ पर थार हॉस्पिटल के पास तेज गति से आ रही राजस्थान परिवहन की बस ने एक बाइक सवार को टक्कर मारी। टक्कर इतनी इतनी भीषण थी कि बस बाइक को घसीटते हुए 100 मीटर ले गई। बस चालक बस सड़क पर छोड़ मौके से फरार हो गया। बाइक चालक बुरी तरह से घायल हो गया और बाइक क्षतिग्रस्त हो गई। घायल व्यक्ति को राहगीरों की मदद से अस्पताल पहुंचाया गया। जैसलमेर किशनगढ़ फायरिंग रेंज के पास बीएसएफ के जवानों की जिप्सी पलट गई। एक जवान की मौके पर ही दुखद मृत्यु हो गई, जबकि दो जवान गंभीर घायल हो गए, जिन्हें जैसलमेर रेफर किया गया। फतेहगढ़ चौराहे पर प्राइवेट बस एवं शिफ्ट की भिंत। मौके पर पहुंचे सागर पुलिस एसडीएम दिनेश बिश्नोई, तहसीलदार मदाराम फतेहगढ़, गंभीर घायलों को किया जैसलमेर रेफर। अल्पसंख्यक मामलात, वक्फ, उपनिवेशन, कृषि सिंचित क्षेत्र विकास एवं जल उपयोगिता विभाग मंत्री शाले मोहम्मद गुरुवार को पोकरण विधानसभा क्षेत्र के दौरे पर रहे। इस दौरान उन्होंने राजकीय माध्यमिक विद्यालय धूड़सर लमवा के क्रमोन्नत उद्घाटन समारोह में शिरकत की। सीमावर्ती जैसलमेर जिले में सन 1971 में हुए लोंगेवाला युद्ध के विजय के 50वें स्वर्णिम वर्ष के उपलक्ष्य में जिला प्रशासन एवं इंडिया टूरिज्म दिल्ली के संयुक्त तत्वाधान में आगामी शनिवार 25 दिसंबर को प्रातः 9 बजे कार्यक्रम म्यूजियम लोंगेवाला से आयोजित होने वाली मैराथन के समय सफलतापूर्वक आयोजन के संबंध में आवश्यक तैयारियों व व्यवस्थाओं को लेकर जिला कलेक्टर आशीष मोदी की अध्यक्षता में कलेक्टरेट सभागार में विस्तृत विचार विमर्श करने के लिए बैठक संपन्न हुई। बाड़मेर डिस्कॉम की ओर से बिजली चोरों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के तहत पिछले दो दिनों में दो अवैध ट्रांसफार्मर जब्त कर करीब तीन दशमलव दो सात लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया। पोकरण गुरुवार को कैबिनेट मंत्री शाले मोहम्मद पोकरण पहुंचे। कांग्रेस की 12 दिसंबर को जयपुर में आयोजित महारैली की रूपरेखा को लेकर बैठक में भाग लिया। जैसलमेर से मांझी की रिपोर्ट। देखते रहिए देशहित की बात मातृभूमि न्यूज के साथ। आप सभी का हार्दिक आभार, धन्यवाद।